Problem two हमारे पास Money Exchange से रिलेटेड है जी। Rate of T in Pakistan is rupees 2.1 per pound, foot pound second system के अंदर ये यूनिट है मैस का, ठीक है, 2.1 पर pound. Find the rate per kilogram, जबकि 1 pound is equal to 0.4536 kilogram है। और दूसरा ये भी बताना है हमें जी, what will be the rate in Saudi Arabia if Saudi riyal is equal to 22.44044400 rupees, ठीक है। Now this is equal to, I mean basically ये रुपीस के अंदर है, ठीक है, this is in rupees. Okay, हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन हमारा। देखें, हमें सबसे पहले जो एक्सचेंज रेट गिवन है वो क्या है, one pound, one pound is equal to point four five three six kilogram. Kilogram मैं सिंबल इसका लिखूंगा एब्रीवेटेड फॉर्म में, किलोग्राम, ठीक है। अब देखें, मुझे जो मुझे सेंस मिलती है इस क्वेश्चन से, ठीक है, मैं सेंस यहाँ से ड्राइव करूं तो अगर रुपी, अगर पाउंड, पाउंड का अगर मैस देखा जाए, मतलब पाउंड, वन पाउंड की प्राइस देखी जाए तो वो 2.1 रुपीस है, जबकि 1 pound is equal to half of kilogram है। यानी इसका मतलब है अगर अप्रॉक्सीमेटली हम देखें, यानी अंदाजन देखें, तो 1 किलोग्राम जो होगा वो फिर तकरीबन 2 पाउंड्स के बराबर होगा, तकरीबन 2 पाउंड से थोड़ा ज़्यादा होगा, because ये 1 से हाफ से थोड़ा लेस है, यानी आधे से थोड़ा लेस है। इसका मतलब 1 किलोग्राम जो होगा वो तकरीबन फिर 2 पाउंड से थोड़ा सा ज़्यादा होगा। तो अगर 1 पाउंड की प्राइस 2.1 पर रुपीज़ है, I mean one पर पाउंड की प्राइस जो है वो 2.1 है, तो इसका मतलब है 2 की प्राइस फिर तकरीबन 4 पॉइंट समथिंग होगी। तो इसका मतलब है जिसका जवाब होगा वो 4 से कुछ बड़ा होगा, 4 से थोड़ा बड़ा होगा। हम इसको देख लेते हैं किस तरह से हम प्रोसेस को स्टार्ट कर सकते हैं। बहुत सिंपल है। देखें, हम बात करेंगे, सबसे पहले हम देखते हैं जी कि अगर 1 pound is equal to point four three four five three six kilogram है, तो what is 1 kilogram equal to, फिर 1 किलोग्राम एग्जैक्टली किसके इक्वल है। तो 1 किलोग्राम आप यहाँ पे लिख लें और यहाँ पे लिख लें, लेट से वो एक्स पाउंड के बराबर है, वो एक्स पाउंड के बराबर है। Product of mean, product of extreme, just remove equality sign from here. हम रेशियोज की बात कर रहे हैं, ठीक है, प्रोपोर्शन क्रिएट कर रहे हैं यहाँ पे। अच्छा, इसका मतलब है कि ये अगर ये इस तरह से आ रहा है तो आप क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे x times point four five three six, four five three six is equal to 1 multiplied by 1, 1 pound multiplied 1 kilogram. तो x किसके इक्वल आ जाएगा, 1 टाइम 1 is 1 और डिवाइड हो जाएगा point four three, point four five three six इस साइड पे आके, तो इसका मतलब है 1 पाउंड will one, 1 kilogram, ठीक है, x represents 1 kilogram. तो यहाँ से अगर मैं 1 डिवाइडेड बाय करूँ पॉइंट फोर फाइव थ्री सिक्स, तो ये किसके इक्वल आता है, two point two zero four, two point two zero फोर सिक्स कर लें, two point two zero four six, two point two zero four six, ठीक है, two point two zero four six. And what is this x? This x is this x is pounds, ठीक है, this x is pounds, pounds. इसका मतलब है one kilogram, x represents, x represents pounds, sorry मैं किलोग्राम, एक्स रिप्रेजेंट पाउंड्स। इसका मतलब है वन किलोग्राम जो होगा, इसका मतलब है वन किलोग्राम जो होगा वो इक्वल होगा two point two zero four six pounds के, ठीक है, ये बात होगी। अच्छा, इसका मतलब है अगर वन, अगर पर पाउंड की प्राइस टू पॉइंट वन है तो two point two zero four six की प्राइस को, मतलब two point two zero four six pound की प्राइस को फाइंड आउट करने के लिए आप टू पॉइंट वन से मल्टीप्लाई करा देंगे, ठीक है, because आप अगर आपने इसकी प्राइस फाइंड आउट कर ली, देखें इस कॉन्सेप्ट को समझें, अगर आपने इसकी प्राइस फाइंड आउट कर ली इसका मतलब आपने वन किलोग्राम की प्राइस फाइंड आउट कर ली, बिकॉज वन किलोग्राम, यहाँ पे एक नया स्केल आ जाएगा, वन किलोग्राम जो है वो किसके इक्वल है, वो जी two point two zero four six pounds के इक्वल, पाउंड्स के इक्वल। तो that make very good sense कि अगर आप इसका रेट फाइंड आउट कर लेंगे तो वन किलोग्राम का रेट हो जाएगा। तो आप इसका रेट किस तरह से फाइंड आउट करेंगे, because we now we know that जो रेट है बेसिकली, ठीक है, rate, rate of tea, rate of tea, rate of tea is rupees two point one per pound, per pound. इसका मतलब है rate of tea for two point two zero four six, this is point two point two zero four six pounds is equal to how much, किसके बराबर होगा, इज इक्वल टू होगा जी, मल्टीप्लाई करा देंगे स्ट्रेट अवे, हम क्या करेंगे इसको मल्टीप्लाई करा देंगे तो क्या हो जाएगा two point one multiplied by two point two zero four six, इन दोनों को मल्टीप्लाई कराएंगे, ठीक है, इसको मल्टीप्लाई करा दें मल्टीप्लाइड बाय टू पॉइंट वन जो कि यानी रेट है पर पाउंड, तो ये आ जाएगा four point six two nine six, four point six two nine six rupees, four point six sorry four point six two nine six. तो मैंने कहा था फोर से ज़्यादा होगा, तो आप देख सकते हैं कि अब one four two point two zero four six pounds mean one kilogram, तो one kilogram is equal to two rupees two four point six two nine six rupees. अच्छा, अब ये तो फर्स्ट फर्स्ट का क्वेश्चन था। सेकंड है what will be this rate, यानी ये रेट जो है वो आ, जो है इन रियाल कितना होगा, जबकि one Saudi riyal is equal to twenty two point four zero zero. तो अब देखें ऑब्वियस सी बात है, रियाल एक बड़ा यूनिट है, ठीक है, रुपीज एक छोटा यूनिट है, तो इन रियाल, इन Saudi Riyal, ठीक है, इन Saudi Riyal, ये रेट कितना होगा? अगर 4.6296 को डिवाइड कर दिया जाए, जो गिवन रेट है 22.400, क्योंकि देखिए ये एक बड़ा यूनिट है तो डेफिनेटली रियाल में वो दो या तीन यून, तीन रुपीस रियाल तो नहीं होगा। ऑफ कोर्स अगर एक एक रियाल के अंदर बाईस अशारिया चार जीरो जीरो रुपीज़ आ रहे हैं तो 4.6296 में तो रियाल का कुछ पॉइंट का कुछ हिस्सा होगा, पार्ट ऑफ रियाल होगा, तो definitely you have to divide. या अदरवाइज तरीका ये भी हो सकता है कि आप जो है वो इस तरफ लिखें रुपीज़, इस तरफ लिखें रियाल्स, ठीक है, and you know one rupee, I mean one riyal is equal to twenty two point something, I mean two twenty two point four double zero, and then अगर आपने जो है वो चेक करना है कि अगर आपके पास twenty two point sorry four point six two nine four point six two nine six let से इतने रुपीज़ होंगे तो फिर रियाल कितने होंगे, एक्स क्रॉस मल्टीप्लाई, तो आप देख सकते हैं कि ये 22.400 जो है, ठीक है, ये जाके क्या होगा, डिवाइड होगा, ये जाके क्या होगा, दूसरी तरफ डिवाइड होगा बाय 4.6296, ठीक है। अब अगर मैं इसको डिवाइड करता हूँ यहाँ पे, divided by divided by 22.400, तो ये मेरे पास आंसर आ जाएगा point two six six seven, point two six six eight कर लें, ठीक है, point two six six eight riyals. तो ये हमारे सेकंड पार्ट का आंसर आ जाएगा।